है गाइस मैं हूँ अतूल और आज की इस वीडियो में आप सब लोगों से बात करने वाला हूँ वाट इस करेंट क्यूंकि एज इंडस्ट्रियल पॉइंट व्यूं से अगर देखा जाए तो गाइस आज के इस वीडियो में आपको करेंट के बारे में ही बताने वाला हूँ तो प्लीज वीडियो को सुरू से अन तक देखिए और अभी तक आपने अगर मैंने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज सस्क्राइब करिए तो चलिए बिना किस तेरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बात करते हैं what is current तो current के अगर आप determination देखोगे तो उसमें ये बताये गया है कि current is the flow of electrons in a closed circuit याने किसी भी closed circuit में अगर electrons flow हो रहा है तो हम लोग बोल सकते हैं कि वो जो है current है current से related जो है एक fact यात रखना है कि किसी भी circuit में अगर electrons जिदर flow होते हैं उसके opposite side में current flow होता है जो की हर एक interview question है ये interview में पूछा जाता है कि अगर current एक तरफ flow हो रहा है तो क्या electrons भी उससी तरफ flow होगा या पर दूसरे तरफ तो आपको बताना है कि current जिस तरफ flow होता है electrons उसके opposite तरफ flow होती है आपके समझने के point of view से मैं आपको जो example देता हूँ तो suppose भी मान लिजे कि कोई एक टंकी है जिसमें पूरा पानी भरा हुआ है और उस टंकी के नीचे में एक नल लगा हुआ है और अगर आप नल को खोलते हो तो वो पानी नीचे गिरता है तो वो जो है current बहरा है ऐसा आप जो है asm कर सकते हैं इससे पहले मैं एक वीडियो बनाया था जो कि voltage रिलेटिक था उसमें भी मैंने आपको एक example दिया था कि अगर suppose आपके सामने एक पत्थर है बहुत बढ़ा सा और अगर आप उसे धक्का लगाते हो तो आप जितने force से उसक हम force को बढ़ाएंगे हमारा जो current है वो उतना जाद बहना start करेगी तो guys इसका example में आपको बताता हूँ आप अगर industries में या फिर घरों में कभी ना कभी देखे होगी कि जो भी lights आपके घर में जलदे हैं तो कभी-कभी voltage fluctuation के वज़ा से वो light जो है जो brightness है वो थोड़ा धीमा हो जाती है और कुछ दिर बाद फिर वो अचानक अपना पहले वाले जैसा brightness पे आ जाती है तो इसका problem ही है कि जो उस टाइम जो है voltage जो है थोड़ा कम है और अगर voltage कमता है तो उसका brightness पे जो है वो असर पड़ता है जिससे भी आप समझ सकते हैं कि यह जो voltage है यह current का proportional है यान वीडियो बनाया हूँ उसका link में उपर आई बटन पे और नीचे description box में दे दूँगा आप फुदर से वो वीडियो देख सकते हैं जिसे कि आपका knowledge और भी जाता सार्प हो जाएगा अब बात करते हैं कि आखिर यह current है इसे हम कौन से unit में measure करते हैं तो हम लोग current के ampere पे measure क करते हैं और उसे capital letter A से denote किया जाता है तो अभी मैंने आपको जो भी बाते बताया है यह सारा current से related है तो अगर आपको मेरे बताने का तरीका अगर अच्छा लगा और अगर आप चैनल पे नए हो तो please चैनल को subscribe कर दीजे ताकि आने वाले जो भी electrical से related वीडियो से वो आपके पास पहुंच जाए तो guys मिलते हैं next वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखें